ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय बताऊंगा। होली की रात बड़ी सिद्ध रात होती है और उस दिन हम कोई भी उपाय करते हैं तो हंड्रेड परसेंट कार्य सिद्ध होता है। कोई भी मनोकामना बोल करके आप उपाय कर लीजिए, आपका कार्य जरूर सिद्ध होगा। होली की रात शिवलिंग से चुपचाप उठा लाएं आप एक चीज और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। आपको क्या चीज लानी है, क्या उपाय करने हैं, संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस करें। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ऐसे होली लगाई जाती है। यह लकड़ी, उपला, हर चीज से होलिका तैयार की जाती है और फिर होलिका दहन किया जाता है। उससे पहले होली की जगह पर पूजन किया जाता है। होली की जगह पर अच्छी तरह से पूजन किया जाता है, तब जा करके वहां पर लकड़ी और बाकी सामान रखा जाता है। अब आपको क्या करना है वह मैं बता देता हूं। कुछ सामान आपको ला करके रख लेना है होली से एक दिन पहले। चार नींबू ला करके रख लें, जो साबुत हों और नींबुओं पर दाग लगे हुए ना हों, ध्यान रखें। और आपको भांग की थोड़ी सी पत्तियां, पुष्प, पांच गोमती चक्र, पांच पीली कौड़ी, भस्मी, इत्र, सफेद मिठाई, थोड़ा सा सिंदूर, ये सामान आपको ला करके रख लेना है। और साथ में मीठा पान, ग्यारह लौंग, ये सामान और एक नारियल, ये सारा सामान आपको ला, ला के रख लेना है। अब आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप जहां होली पूज रही हो वहां पर आपको नमस्कार करके आना है। उसके बाद में जब होलिका दहन हो उस समय आपको नारियल और पान और एक सुपारी साथ लेकर के जाना है और आपको सभी घर वालों का हाथ लगा करके होलिका दहन में डाल देना है। उसी समय वापस आकर के सात परिक्रमा दिया है होलिका की, उसी समय वापस आकर के आप जो चार नींबू लिए थे वह चारों नींबू सभी का हाथ लगा करके और अपने घर के मेन दरवाजे से सात बार उसारें।
उसके बाद में आपको चारों नींबुओं के दो दो हिस्से कर लेने हैं और किसी भी सुनसान जगह पर वह फेंक देने हैं। जब आप उसार रहे हो तो उन पर काला टीका आपको लगा देना है। अब आपको शिव जी के सामने जाना है। जैसे आप होलिका दहन का कार्य करके आ गए, उसके बाद में शिव जी के पास जाना है और आपको शिव जी पर एक लोटे में गंगा जल डालना है, शुद्ध पानी डालना है, उसमें थोड़ी सी भस्मी डालनी है और वह ओम नमः शिवाय कहते हुए शिवलिंग पर अर्पण करना है। उसके बाद में आप शिव जी पर पुष्प चढ़ाएं। उसके बाद में भगवान शिव जी के सामने दीपक जला दें। आप जो गोमती चक्र और पीली कौड़ी ले गए थे वह शिवलिंग पर अर्पण कर दें। भगवान के ऊपर आप भांग की पत्ती या बेलपत्र जो लगे हैं वो अर्पण कर दें। उसके बाद में ओम नमः शिवाय का आपको जाप करना है वहीं बैठ करके। ओम नमः शिवाय का आपका जाप एक माला तीन माला जाप करें। उसके बाद में आपको वह जो गोमती चक्र और पीली कौड़ी है वह उठा लेनी है और वह आपको वापस अपने घर लानी है। अब आपको ध्यान देना है कि जब होलिका दहन हो जाएगा, ये होलिका दहन की रात को करना है, मनोकामना बोल गए। अब आपको रंगों वाली होली यानी उन दो जो होलिका दहन के दूसरे दिन होली आती है उस दिन आपको उपाय करना है। जो होलिका दहन जहाँ हुआ था वहां से थोड़ी सी राख आपको लेकर के आनी, किसी डिब्बी में भर करके ले आए और जो सामान आपके पास पहले से रखा हुआ था और आपके पास एक नारियल भी होगा जो आप वहां पर डाल करके आए थे होलिका दहन वाले दिन, उसके बाद में आप होलिका दहन के दूसरे दिन एक नारियल और ले आए और एक सूखा गोला भी ले आए। अब आपको ग्यारह लौंग और गोमती चक्र, पीली कौड़ी, सूखा गोला, नारियल, घी का दीपक और मीठा सफेद ये लेकर के शिवालय जाना है। भगवान शिव जी को पहले आपको क्या करना है कि एक लोटे में थोड़ी सी भस्म और राख जो आप होलिका के लेके आए थे वह डाल करके भगवान शिव को ओम नमः शिवाय कहकर के स्नान कराना है। और जब शिवलिंग से नीचे वो जल गिरेगा तो आपको लोटे में भर करके वह साइड में रख लेना है। उसके बाद में आप पूजा करें शिव जी की, मीठा अर्पण करें और गोमती चक्र और आप पीली कौड़ी चढ़ा दें और साथ ही आपको नारियल और सूखा गोला जो था उसमें आपको मीठा भर के ले जाना है, वह सूखा गोला आपको शिवलिंग पर अर्पण कर देना है। अब आपको जैसे पहले दिन आपने ओम नमः शिवाय का जाप किया तो उसी प्रकार से आपको ओम नमः शिवाय का जाप करना है वहीं बैठ करके। उसके बाद में आपको क्या करना है, ये हरसिंगार के पुष्प जो आप देख रहे हैं, अगर आपको मिल जाते हैं हरसिंगार के पुष्प या सफेद आग के पुष्प मिल जाते हैं तो ये बहुत ही शुभ माने जाते हैं, ये चढ़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है। और अगर आप आग का पत्ता भी अर्पण करते हैं, आग के पत्ते की माला बना के भी अर्पण करते हैं तो वह भी शुभ माना जाता है।
जब आपका ये कार्य पूरा हो जाए तो आपको ग्यारह लौंग शिवलिंग पर अर्पण कर देनी है। अब आपको क्या करना है कि सारा सामान आपको उठा लें, पूरा सामान आपको उठा लेना है और आपको घर आ जाना है। घर आकर के गोमती चक्र, पीली कौड़ी आप अपने घर में रख दें और लौंग आपको नहीं लानी, लौंग वहीं चढ़ा रहने देना है। और नारियल आपको वापस ले लेना है और भस्मी वाला जो जल था वो भी अब आपको वापस ले लेना है। अब आपको क्या करना है कि पूरे घर में भस्मी आपको डालनी है। उसके बाद में जो डिब्बी में आपने राख रखी थी वह और थोड़ा सा भस्मी मिला करके घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बना दें। उसके बाद में जो नारियल आप लेकर के आए उसे तोड़ दें और तोड़ करके थोड़ा सा प्रसाद उसमें से पितरों के नाम से निकाल दें और बाकी प्रसाद आप खा लें। जो गोमती चक्र और पीली कोड़े आप लेकर के आए थे वह आपको अपने गले में पीले कपड़े में बांध करके रख लेनी है और स्वास्थ्य चिन्ह आपको बनाते रहना है। और जो भस्मी आपने ली है उसमें थोड़ी सी राख मिला करके रख ले और उसका आपको टीका प्रतिदिन लगाना है और घर में स्वास्थ्य चिन्ह भी उसका बनाना है। इस प्रकार से यह उपाय करने से हर प्रकार की दिक्कतें दूर हो जाती हैं, हर प्रकार की परेशानी दूर हो जाती है और जो नारियल आप प्रसाद के रूप में खा रहे हैं उससे पुत्र की प्राप्ति हो जाती है, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। ओम नमः शिवाय का पाठ मन में चलता रहना चाहिए। तो इस उपाय को आप जरूर करें, बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय है। भगवान की कृपा से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम नमः शिवाय।